2023 बीत चुका है 2024 की शुरुवात हो चुके है और आज 14 जन्वरी मकर संक्रांती का पर्व है और दूसरी तरह भगमा स्रीर राम के भव्य मंदिर का उधगाटन और अभी हमारे साथ मौझूद है इच्छाधारी नाग आजे गौतम जी इनका एक दावा था कि 2024 में मैं एक इच इच्छाधारी नाग बन जाओंगा पर अभी तक 2023 बीत चुका है 2024 की सुरुवात हो चुकी है पर अभी तक यह ना नाग बने है ना इनका कोई नाग का रूप अभी तक इनके सरीर में उत्पन हुआ है अभी हमारे साथ यह मौझूद है इनसे कुछ बातचीत करेंगे क्यो नाग जी सबसे पहले स्वागत है और यह बताईए 2023 तो बीच चुका है 2024 की सुरुवात हो चुकी है पर अभी तक आप ना क्यों नहीं बने देखो मैंने सभी वीडियो में इस बात की जिग्र किया है कि 2024 लाष्ट में मैं अपनी सक्तियों द्वारा कुछ भी कर सकता हूं य इनका इंतजार करना है और बाकी बनना तो होता है इनमें कोई दाग नहीं है जो कि काफी लोग इस बात से सहाँ आप तो कोई टाइम तो दिये नहीं थे कि हम 2024 है इस तारी को इस डेट को हम इच्छाधारी नाग यह नाग यह नहीं में आ जाएंगे ना का रूप ले है लेकिन एक देट तो उसमें बोला हूं सभी वीडियो में लगभा कि 2024 में हमारी सक्किया हमारी इच्छा से हो जाएंगी और हम कुछ भी कर सकते हैं संसार पर या धरती पर आपने आपको कोई रंग रूप बदल लेना यह मलब अपनी इच्छा पर हो जाएंगी तो यह च चाल रहे हैं वे बाकी के साथ करें कि 2024 में इंच्छा धारी नाग बना क्या कोई मजड़ा का खेल है यह मजड़ा का खेल नहीं है क्यूंकि हम ने इस में में 2012 से ही भूगत रहा हूं और सारी कारकाल को समझ भी रहा हूं साससांत मलविस्वरी घ्यान मिल वी रही है कि आपको कैसे करना है कैसे नहीं करना है है आपके अपने इच्छा सही ताइन चलाना है सब कुछ सकतियूं के बाद या और किसी की साजेदारी करनी है तो यह सारी चीज़े कि यह कहें कि साफ भी इसकी थैली होती है, क्या-क्या चीजे होती है आपको पता है? देखो जो अभी हमने वरतमान में मानों की जीवन पाई है, वरतमान की जो साफ हैं, जिनकी जहर की बात की जाती है, तो जहर की एक परकिरियां उनके भी अंदर बनी हुई है, लेकिन जहां तक हमारी बात है, तो हमारे जुबान में अब बाते आई हुई है, कि मैं जुबान से अगर कुछ का देता हूं, किसी को मरने के लिए या और भी कोई चीजे बाते का देता हूं, तो वो होना तैय है, इसके लिए हमारी सक्तियों की बात है, और उनकी जो सारीरी के क्रियाएं हैं, उनमें तो हई ही है, काली जुबान और जूट की राह पे चलना बहुत ही मुश्किल होता है, पर ये महान है, ये गुरू है कह रहे हैं, कि मैं एक नाग बन जाओंगा, नाग सक्तियों की बात थी, तो कुछ भी किया, चाहे बोगा कैसे भी करके पापड बेल कर, आज 12 साल के प्रस्थान में, मलब प्रस्थान कर दिया हूं 12 साल में, और 11 महिने का दिनावर बच्चे हुए है, ये आपको पता है, कि दरसाल साब के काटने से कितने मृत्ति होती है, आ आकड़े नहीं लेते हैं, मतलब क्या आकड़े लेते हैं फिर आप, आकड़े तो अभी में अपने ही जीवन के कारकाल को, या फिर हम से जूड़ी जगत में कितने लोग हैं, या कौन छुट सकता है, कौन नहीं छुट सकता है, ये चीजे चल रही हैं, सिर्फ आप एक कूप समझेंगे हैं, चूतिय समझेंगे, नहीं आएसी कुछ नहीं है, ये आखिरी डेटिंग फाइनल है, इसके पहले ऐसा कोई नहीं करार था, जहां तक कि कई वीडियो में बताया हूं, दो तीन बार नागिन ने कह कर नहीं आये हैं, तो ये बाते मैंने खुल के रखा ह और जहां तक मेरी मामले हैं, कि ये बागवान सीव जी की देन से ऐसी मैंने बोलता हूं, और सच्चाई को ब्यापक्त किया हूं, और इसके पहले नजाने कितरे लोग हमारे मामले में आकर विचारे फस गए हैं, और उनकी जिंदी की इस तरह धजिया उड़ गई है, कि क्य बताएं, वो आज भी रोते फिरते हैं, ये आपने रिसर्च किया था, रिसर्च नहीं किया था, ये चीजे देखने को मिल गई, मेरे जुबान से निकली और देखने को मिली है, और जिसमें कि मैंने एक भाई और आय थे बहुत पहले ही, उनकी वीडियो मैंने एक ब्रामर क पर देखते हैं, डिश्टल बोर्ड चलाते हैं, पर ये कहीं कहीं सपने में इनको डिश्टल बोर्ड जैसा कुछ दिखाई देता है, लोगों के बिसमें लगातार ये सोच लेते हैं कि कल इसके साथ क्या होने वाला है, ये इनको नहीं दिखता है, सिर्व इनको दिखता है, साइद कल उसके साथ बुरा होने वाला है साइद यही दिखता है आपको बात तो दरसला मैं सभी दर्सक को बताना चाहता हूं कि मैंने सं 2012 से लगब बुराईयों वाली बातों को सो परसंड में 90 तक बताया है और 90 में से एक भी नहीं छुटी है सब पूरा हुआ है अच्छा ह बातें देखने को मिली और हुआ घटना ऐसा ही आपको पता है कि नाग नाग लोग नाग लोग का दरवाजा कहां है नहीं यह सभी नहीं विचार किया है फिर अभी जो हमारे उपर सक्तियों दारा बीत रहे वो देख रहा हूं और जो और लोगों के लिए निकल रही है मेर हो जाते हैं नहीं अचींगिन की बात है तो हमारे लिए उनके दिल में कोई पैसे मुलाकात ही होई हैं आपके साथ लेटी भी हैं काफी लंबा वक्त बहुत आए औडवे हैं बड़ी बड़ी मोबाइल चलाते हैं तमाम लोग ध्यान से देखिए गाई कि बड़ी मोबाइल चलाते हैं पर काफी सवाल आपके उपर उत्पन्द भी हुआ था खड़ा भी हुआ था कि आप कोई ऐसा चीज कोई ऐसी चीजे लेकर आए जिससे लोगों को दिखाए और पर आपको रखना चाहिए था आपने कुछ ऐसा किया बास सही क्या रहे हैं लेकिन दरसल हम यह ऐसा नहीं दिखाना है और एक दिन खुद ही उन्हें इस तरह कैमरे पर कर दूंगा मैं जिससे कि आपके कैमरे में तब खीचने से आएगा और ऐसे में वह चाहेगी तभी मेर आगर नहीं चाहेगी तो नहीं आसकता। यह सबी तो हम इस नहीं करने हैं हम मनुस यहनी से हैं हमें पता है कि मनुस की उम्र क्या होती है हमें पता है एक्षिडेंट हो जाए ततकाल मर सकता है आग लग जाए ततकाल मर सकता है पर उसकी जीवन आयू कितनी है यह हमें पता है सार साल जी सकता है सबसाल जी सकता है इससे अधिक नहीं जी सकता है फिर आपको कुछ पता ही ही. बता है बता को आपको मैं जवाब चाहूँ जवाब चाहूं। उनकी पता नहीं कितनी हजार वर्स सिरिष्टियों में राज करने की बात आती है, अभी तक तो मैं भी यह नहीं किलियर कर पाया हूं अपने पीछे की, कि मैं कितनी हजारों वर्स इस पर राज करूंगा, लेकिन राज की बाते आ गई है, निश्चित रूप से आ चुकी है, क और वियार मित्र में डाला हूं तो उनकी सारी समस्या या स्वयम की सरीर की जो कष्टे हैं इन पर अभी दोड़ कर रही है और कहीं कहीं अपने सक्तियों की लंबी समय का लेकर भी मन में बहुत तकलीफ होता है कि 12 वर्स का दिन भगवान ने लिखा अभी 11 महिना बाकी है बार दिया हूं उनकी कारकाल जिंदिगी की वह भी बड़े दुखी है कि भगवान इनसे मैंने पूंचा क्या और इनने बता क्या यह बताए आज मकर संक्रांती का महापर्व है कहते हैं यह साल में एक बार आता है जैसे कहते हैं कि कामावस की रात होती है तो साल में या कभी वह वह यह एक वार आती है तो आज क्या आगी नागी आपसे मिलने के लिए अभी तक तो रात तो हऊ नहीं है और होगा भी तो आप उनकी इच्छा की बात है, वो आभी सकती है और नहीं भी आ सकती है, मतलब आभी सकती है और नहीं भी आ सकती है, पर ऐसा तो नहीं हो सकता नहीं, अगर आप से उनका लगाओ है, मुहबत है, कहते हैं कि आपकी पुरहर जन्म में आपकी पत्नी हुआ करती थी, तो क्यों नहीं मिलने आएंगे पेर अब यी तो देखो जैसे को कई बार अपनी इच्छा से कभी-कभी दो दिन-तीन दिन नागा जाता है कभी हपतन जाता है, कभी लगातार आती रहती है तो इसपर एक ही option है हमारे पास की अपनी इच्छा से चाहे जहां चाहलूं तावक तोड दिखा सकता हूं तावक तोड मलब आदमी कहे और तुरंत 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 एक सिकंड नहीं लगेगा क्योंकि यह सभी जैसे की लोग देखे हैं आप लोग भी देखे हैं कि जादूगर कैसे जादू दिखाता है तो वह जादूगर है ले जादू दिखा रहा हैं और हम जो चीज हैं वो हम दिखा रहा है हम जादू गार से हट के हैं हम इच्छादारिये तो ऐसे में हम भी तावक तोड़ गर देंगे सन 2024 के बाद है अब आपका ये इनका ध्यान से सुनिये अभी का रहे है कि 2000 के बाद यह करे हैं कि 2000 लास्ट में ढ़िए में कि future future बाद में ज्यांगे फिर अभी आम सब्राइब आपने जो सुना कि 2000 के बाद तो 24 में तो दुनिया में एक बार हो आएगी लाश्ट में लेकिन जब दुनिया से मलब 24 में यहां आजाए हम हमारे घर परिवार गाउं जिला अगल वगल हमारे इडियर मीडियर जितने हैं सब आजाएंगे देख लेंगे इसके बाद फिर हमारी इच्छा होगी कहीं जाने की तो जब वहां जाएंगे तो 24 के ब अब भी ताया है क्योंकि नजाने कि जिंदिगीयां फस चुकी है जिसे इसकी पर देखने वाले को भी अंदाजा नहीं होगा भाईयों को कि इतने लोग फस गए इनके मामले में और कितने तो जान से निपट भी गए हैं ऐसे इसकी पर बोलने किसी को हिम्मत नहीं है लेकि जिसके साथ गटी हो या उसके जुबान से निकल के घट जाए तो उसे बोलना ही पड़ेगा ना चाहते हुए क्योंकि उसे सचाई रखना है ना तो अपनी नाम कमानी है तो हम नाम नहीं कमा रहे हैं मीडिया पर क्योंकि हम किसी से ना पैसा लेता है आप साइद मांसीग ब आते कर रहे हैं अगर हमें दिमाग का दवरा होता तो सिर्फ नाग का ही बात करता ना तो आप लोगों को समझता कि आप फलाने अगली बार आये थी अविस बार भी आये हैं ऐसा समझ नहीं सकता और नहीं कोट की बात करता नहीं तो राम भगमान की बात करता जिस मंदिर को लेकि इतनी विवाद चल रही है और भी अभी बीज बीज में कई मामले ऐसे आया थे बद्राचार जी ने भी कुछ बोल दिये थे चमार जाती को लेकर अच्छुद्र बोल दिये थे तो यह भी विवादे मैंने देखा मनलब तो हम मांसिक रूप से पीडित होते तो हम इतनी चीजों को दरसाते समस्ति यह बताईए सोचल मेडिया पर लगाता आप के वाइरल तो हो गये हैं पहले आपको गालिया ही मिल रही है पर आप वाइरल तो हो गए है अगली बार चुनाओ लड़ने का इरादा है गुरू का नहीं ऐसा कुछ नहीं अगर चुनाओ की बाते हो कि कोई भी परदान मंत्रिया कोई भी चुनाव लड़ता हो तुसको ओट मिलने से पहले तो गाली मिल जाता है यह बताईए बाइस तारीको भगवान स्री राम का भवे उधगाटन है क्या आपके नागिन या आपको कोई बुलावा आया है वहां से बुलावा आया भी नहीं है और वहां अपना जाने का इरादा भी नहीं है क्योंकि जिसे मन में बसाए रख्यों हो या फिर कहें कि जो मन में सबके बसा हो तो उसे पथल में ढूड़ने का में जरूवत क्या है जो मन में बसा हो राम, तो उसे पथल में ढोड़ने से क्या मतलब है, तो फिर तमाम लोग देख रहे हैं, फिर उनको क्या कहेंगे फिर, विश्वास करें, इंतजार करें या न करें, नहीं, देखो हर चीज का इंतजार करना होता है, ऐसा नहीं है कि आज पतनी को बच्चा प क्योंकि आने वाले कल में आपकी होसले को मैं फिर से जिंदा कर दूंगा एक बार इस दुनिया में, यह बताएए आप 2024 लाष्ट तक मनुसियावनी छोड़कर आप नाग बन जाएंगे या नहीं बनेंगे और आप नाग हैं या नहीं हैं, देखो हैं और बनकर भी दिखा वो वीडियो सभी चैनल पर चलता रहेगा, यह क्योंकि हम अपने इच्छा से तब हो जाएंगे तब हमारी गती सक्तियों में रोध रहेगी, तब हम जिसको चाहेंगे वही मेरे करीब आएगा, जिसको नहीं चाहेंगे वो नहीं आएगा, चलिए फिलाल यह नाग देखता में बोला था, और अभी तक यह पहला महीना है, अभी तक ना आप नाग बने हैं, ना कुछ हुआ है, फिलाल आप कह रहे हैं कि मनाग बन जाओंगा, तो चलिए ठीक है, जैसे इतने दिन, वह सी 11 महीने तमाम लोग जो है देखने वाले, और इंतिजार और वेट कर लेंगे कि हम इन पर कोई कारवाई करके और सक्सेज हो जाएंगे, क्योंकि अगर एक कारवाई उन्होंने सच पर इस तरह से किये, तो पता नहीं कितनी कारवाईयों को सामना करना पड़ जाएगा, और सब कुछ बह जाएगा उनका, और नहीं यकीन हो, तो आके पहले मेरे बरसठी या हैं मनिपुरगाऊं में जाच परतायों जम करकर ले इतना जम करकर करले कि जिसका सिमा नहीं हो कि आए और आपकी जाच करने उसके बाद जो फैसला करना फासला करें चलिया फिलाल आपकर शंकर कर यह जानने का प्रयास की किये फिलाल ये आज मकर संक्रांती का महापरो है और महापरो के दिन आज मैं इनसे मुलाकात किया और इनके नाग यवनी से लेकर मनुस यवनी तक की जो बाते थी बातचीत की इनसे किये और काफी अच्छा लगा फिलाल आपकी क्या राय है एक कमेंट जरूर करिएगा मिलते हैं किसी और दूसरे वीडियो में तब तक के लिए जय हैं जय भर